दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होगे इस वीडियो में हम आपको compare करेंगे जीयो और एयर टेल का दोनों का compare होगा इसलिए वीडियो को अंतक देखेगा क्योंकि दोनों धमदार कमपनी है इसमें आपको यह पता चलेगा कि सबसे सस्ते रिचार्ज में कितना दिन के आपके validity मिल सकता है यानि comfortable recharge और ज्यादा दिन के लिए आप बात कर सकते हैं ऐसा plan मैं compare करूँगा तीन recharge से दोनों company का Airtel और Gio का तो चलिए मैं आपको वीडियो को अन तक देखेगा लाइक जरूर करिएगा subscribe जरूर करिएगा यदि आप नए है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले बात करता हूँ Gio का Gio सबसे सस्ता plan 155 उर्पे में इससे भी सस्ता है लेकिन comfortable plan जो आता है उसके बारे मैं आपको बताऊँगा दियान समझेगा 155 उर्पे में Gio आपको पूरे 28 दिन के लिए 2 GB डाटा एक बार देगा और इसमें आपको 300 ASMIS देगा अब बात करते हैं Airtel का थे Airtel भी 155 उर्पे में 28 दिन के लिए फ्री कोल और 300 ASMIS आपको देदेगा अब दूसरा compare करता हूँ तो धियान से देखेगा 84 दिन का compare करूँगा 3052 रुपे ठीक है Gio के लिए 395 उर्पे में 84 दिन के लिए आपको 6 GB डाटा एक बार मिलेगा और 84 दिन के लिए free कोल मिलेगा और 1800 ASMIS आपको मिल जाएगा Gio में 84 दिन का प्लान अब वही प्लान बात करूँगा Airtel के लिए कितना पैसा आपको देना पड़ेगा Airtel में 455 रुपे देना पड़ेगा यानि इससे आपका 60 रुपे ज्यादा लगेगा यानि इसमें 395 इसमें 455 रुपे देंगे तब 84 दिन के लिए free call और 6 GB data और 900 ASMIS आपको मिल जाएगा अब बात करता हूँ तीसरा compare पूरे एक साल के लिए जो आपको जानना जरूरी है तो ध्यान से समझेगा सबसे पहले बता दूँ Gio के बारे में तो आप जान जाएगे Gio में 1569 रुपे का 1569 रुपे का यदि आप खर्च करेंगे 336 दिन only 336 दिन के लिए 24 GB data एक बात और 3600 ASMIS आपको देखने के मिलेगा ठीक है Gio के लिए अब एर टेल में मुझे एक साल के लिए चाहे तो कितना लगेगा तो 1799 रुपे एर टेल आप चलेगा